डेट है आज 15 अप्रैल 2022। ये सब टॉपिक कंप्लीट करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है जूलियस नाइरेरे। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। प्राइम मिनिस्टर ने अभी ट्राइब्यूट पेड किया इनकी हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी पे, सौवीं वर्षगांठ थी इनकी। इन्हें जूलियस नाइरेरे या मवालिमू नाइरेरे के नाम से जानते हैं। तंजानिया के पूर्व प्रधानमंत्री और प्रेसिडेंट भी रहे हैं, ये लीडर थे वहाँ के। ट्राइब्यूट पेड किया प्रधानमंत्री जी ने इनकी बर्थ एनिवर्सरी पे, यानी कि श्रद्धांजलि दी। 1922 से लेकर 1999 तक रहे ये जीवित। तंजानिया में ये एंटी कॉलोनियल एक्टिविस्ट थे, समाज सेवी थी। एंटी कॉलोनियल का मतलब है जैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हमारे यहाँ पे राज किया था, कॉलोनी बना के, गुलाम बना के भारत को, इसी तरह से अफ्रीका में भी बहुत सारी कंट्रीज पे उसने रूल किया था, राज किया था। तो एंटी कॉलोनियल मतलब कॉलोनी के अगेंस्ट, उपनिवेशवाद के अगेंस्ट जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने चलाया था उसके अगेंस्ट थे ये, और पॉलिटिशियन हुआ करते थे तंजानिया के। तंजानिया कंट्री कहाँ पे? ये अफ्रीका का मैप देख रहे हो आप, यहाँ पे तंजानिया कंट्री है। इसके प्राइम मिनिस्टर भी थे और ये प्रधानमंत्री के साथ साथ ये प्रेसिडेंट भी रहे थे। प्रधानमंत्री रहे थे ये 1961 से लेकर 1962 तक। तंग तंगानिका नाम था उस टाइम पे इसका, देश का। प्रेसिडेंट रहे थे 1963 से 64 तंजानिया के प्रेसिडेंट। फिर उसके बाद ये 1964 से 85 तक भी रहे थे। इनकी जो आइडियोलॉजी है, विचारधारा, उसको बोलते हैं उजामा, इनकी आइडियोलॉजी को। नेक्स्ट टॉपिक है कलर ब्लाइंडनेस। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी film and television institute of India, ये एक इंस्टीट्यूट है, इसको डायरेक्शन दी है, इसको आदेश दिया है किस चीज़ के लिए। देखो, इसने एफ टी I I ने जो ऐसे इंसान है, यानी कि ऐसे पर्सन है जो कलर ब्लाइंडनेस से पीड़ित हैं, इस बीमारी से पीड़ित हैं, तो उनको क्या है कि फिल्म में एडिटिंग करने के लिए या फिल्म मेकिंग के कोर्स करने के लिए अलाउ नहीं करते था ये इंस्टीट्यूट। लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि ऐसे जो पर्सन है जो कलर ब्लाइंडनेस से पीड़ित हैं उनको भी अलाउ किया जाए। तो ये कलर ब्लाइंडनेस है क्या, जिसकी वजह से इस film and television institute of India ने ऐसे लोगों को हायर करने से मना कर दिया था या फिल्म मेकिंग बनाने के लिए, एडिटिंग करने के लिए मना कर दिया था। देखो, कलर ब्लाइंडनेस एक बीमारी है, डिसीज, जो आंखों में होती है, यानी कि इसे कलर डेफिशिएंसी के नाम से भी जानते हैं। इसमें क्या है, जिस आदमी को ये होती है तो उसको कलर पहचानने में, रंग पहचानने में दिक्कत होती है। मेनली दो कलर, ग्रीन और रेड कलर पहचानने में, और कभी-कभी ब्लू कलर भी, यानी कि तीन कलर पहचानने में उसे दिक्कत होती है, ग्रीन, रेड और ब्लू। ये उसे एक जैसे दिखते हैं लगभग सेम। दो टाइप के सेल होते हैं हमारी आंखों में। आंखों में होती है रेटिना, रेटिना के अंदर दो सेल होती हैं जो डिटेक्ट करते हैं राइट लाइट को। लाइट को, जो भी लाइट आप देखते हो, ग्रीन है या रेड है या ब्लू है, ये दो सेल हैं, दो टाइप की सेल हैं। एक है रॉड, ये लाइट हो या डार्क हो, इसमें फ़र्क दिखाती है, हमारे दिमाग में इंफॉर्मेशन भेजती है। ये रोड नाम की सेल होती है रेटिना के अंदर। एक कौन नाम की सेल होती है, ये कलर को डिटेक्ट करती है। रोड क्या डिटेक्ट करती है कि अंधेरा है या उजाला है, लाइट है या डार्क है, इसके बीच में बताती है, आपके दिमाग में इंफॉर्मेशन भेजती है सेल। और कौन नाम की सेल होती है रेटिना के अंदर, ये डिटेक्ट करती है कलर को। तीन टाइप के कलर को डिटेक्ट करती है, रेड, ग्रीन और ब्लू। और हमारे ब्रेन में, दिमाग में इंफॉर्मेशन देती है, जिसकी वजह से हमारा दिमाग पहचान पाता है कि हाँ ये कलर कौन सा है। ये जो कलर ब्लाइंडनेस है, ये देखो, जब ये कौन सेल एक या एक से ज़्यादा कौन सेल एब्सेंस हो जाती है हमारी रेटिना से, तब ये बीमारी होती है कलर ब्लाइंडनेस की। फिर ये कलर को पहचानने में दिक्कत होती है किसी भी पर्सन को। नेक्स्ट टॉपिक है मालकोम आदिसेसिया अवार्ड। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, बस आपको याद रखना है किसको मिला है ये अवार्ड और कौन देता है इस अवार्ड को। बस दो चीज़ याद रखनी है। अवार्ड मिला है इंडिया के ये इकोनॉमिस्ट हैं, अर्थशास्त्री हैं और पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं प्रभात पटनायक जी, इनको ये अवार्ड मिला है इस साल का। ये हैं प्रभात पटनायक जी, इनको अवार्ड दिया गया है और ये एनुअली दिया जाता है। कौन देता है इस अवार्ड को? हर साल देते हैं किसी न किसी आदमी को। ये Malcolm and Elizabeth Adiseshiya trust के नाम से ये एक ट्रस्ट है। ट्रस्ट मतलब ये समझ लो एक ऑर्गेनाइजेशन है, संस्था है। ये देती है किसी भी आउटस्टैंडिंग सोशल साइंटिस्ट को, जो कोई डेवलपमेंट स्टडीज़ के लिए अपना योगदान देता है, कंट्रीब्यूशन देता है। ये पटनायक जी हैं, ये इकोनॉमिस्ट हैं। इन्होंने देखो सोशल साइंस में प्लानिंग और इकोनॉमिक स्टडीज़ पढ़ाया है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में, जेएनयू यूनिवर्सिटी है जो न्यू दिल्ली में, उसमें इकोनॉमिक स्टडीज़ पढ़ाया है और planning. Kerala state planning board के वाइस चेयरमैन भी रहे हैं। ये जो मालकोम साथिया साथियानाथन आदिशेषिया, इनके नाम पे ये अवार्ड रखा गया, मालकोम सेसियास अवार्ड, आदिशेषिया अवार्ड। ये 1910 से लेकर 1994 तक जीवित रहे थे। ये इंडियन डेवलपमेंट इकोनॉमिस्ट थे, ये भी एजुकेटर थे मालकोम साथियानाथन आदिशेषिया। 1976 में इनको पद्मा विभूषण के नाम से भी नवाजा गया था, पद्मा भूषण। नेक्स्ट टॉपिक है राष्ट्रीय ग्राम स्वराज योजना। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। ये देखो मार्च 2022 में ख़त्म हो गई थी ये योजना है जो 2018-19 में चलाई थी, लेकिन इसका टाइम पीरियड आगे एक्सटेंड कर दिया है। Cabinet committee on economic affair है, इसने अप्रूवल दे दिया अपनी, अप्रूवल मतलब सहमति दे दी है, इसको आगे एक्सटेंड कर दिया है, बढ़ा दिया आगे 2025-26 तक चलेगी अब ये योजना है जो अभियान है। ये जो राष्ट्रीय ग्राम स्वराज योजना है, ये देखो जो cabinet committee on economic affair होती है, इसको प्राइम मिनिस्टर ही हेड करते हैं, कैबिनेट मेंबर होते हैं इसमें जनरली। इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी कौन सी है? इस जो योजना के बारे में पढ़ रहे हैं, अभियान के बारे में, राष्ट्रीय ग्राम स्वराज योजना या अभियान, मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के अंदर आती है इसकी, ये अभियान है जो, और यही इम्प्लीमेंट करती है, इसको लागू करती है हमारे देश में। इसके लिए अभी cabinet committee of economic affair है जो, उसने 5,911 करोड़ रुपए का आउटले तैयार किया है, जिसमें से 3700 करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट देगा और 2211 करोड़ स्टेट राज्य देंगे। हर एक राज्य में ही इम्प्लीमेंट की जाएगी। स्कीम का काम क्या है, टारगेट क्या है इसका? देखो गाँव में, रूरल एरियाज में, क्योंकि रूरल एरिया के लिए अभियान है, ग्रामीण क्षेत्र के लिए, तो रूरल एरियाज में फैसिलिटी डेवलप करना है, हर एक तरीके की फैसिलिटी। जैसे देखो पॉवर्टी फ्री बनाना है विलेज एरियाज को, लाइवलीहुड को, उनके जीवन यापन को इन्हेंस्ड करना है, यानी कि प्रमोट करना, बढ़ावा देना है। हेल्दी विलेज, वहाँ पे स्वास्थ्य के लिए फैसिलिटी हो, चाइल्ड फ्रेंडली विलेज हो, वाटर सफिशिएंट विलेज हो, पानी की व्यवस्था हो, क्लीन एंड ग्रीन विलेज हो, साफ सुथरा पेड़ पौधे हो, सेल्फ सफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर हो विलेज में, सोशली सिक्योर विलेज हो, विलेजेस विद गुड गवर्नेंस हो, and and gendered development in villages, ये सब कुछ फैसिलिटी डेवलप करना है। जो पंचायत है उनको स्ट्रेंथन करना है और पंचायत के बीच में, एक गांव से दूसरे गांव के बीच में कंपटीशन को बढ़ाना है, इंक्रीज करना है, ताकि एक दूसरे गांव कंपटीशन करें और अपने गांव में फैसिलिटी डेवलप करें। वहाँ के जो प्रधान होते हैं, सरपंच होते हैं। ये स्कीम 2018-19 में चलाई गई थी। नेक्स्ट टॉपिक है ओबीसी इंटरप्रेन्योर्स। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें सिर्फ एक चीज़ याद रखनी है कि जो ओबीसी कैटेगरी में आते हैं, अदर बैकवर्ड क्लास में आते हैं जो पर्सन, वो कितने लोग हैं जिनके द्वारा micro small and medium enterprises को चलाया जा रहा है। यानी कि लघु छोटे उद्योग होते हैं ना, जो लघु छोटे मध्यम वर्ग के जो उद्योग होते हैं, इंडस्ट्रीज होती हैं, कंपनी होती हैं, छोटी कंपनी, कितने ओबीसी परसेंटेज पीपल है हमारे इंडिया में जो इनको चला रहे हैं। ये थर्टी परसेंट है ऐसी एमएसएमई जिनको ओबीसी कैटेगरी के लोग चलाते हैं, वो एंटरप्रेन्योर हैं, उद्योगपति हैं। तो एक तो ये डेटा आपको याद रखना है। अगर मार्च 31 2022 तक देखें तो नंबर ऑफ एमएसएमई टोटल हमारे इंडिया में जो थी eighty lakh point one six, eighty point one six lakh, यानी कि एट्टी लाख सोलह हज़ार एमएसएमई है हमारे देश में मार्च इकतीस 2022 तक। उनमें से तेईस पॉइंट थ्री वन, तेईस पॉइंट तीन एक lakh unit MSME OBC entrepreneur चला रहे हैं, वो है मालिक ओबीसी।
और जितने भी ओबीसी हैं ना, उनमें से 41 परसेंट तो तीन स्टेट में ही है। सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में 14.5, फिर महाराष्ट्र में 14.4, फिर राजस्थान में 14 12.4 ये हैं। ये डेटा किसने दिया है? एमएसएमई डेवलपमेंट कमिश्नर है जो, उसके ऑफिस में से ये डेटा निकल के आया है। डेटा को कंपाइल किया जाता है, जो उद्यम पोर्टल है ना, उद्यम एक साइट है इंटरनेट पे, उसके जरिए जो भी अपने आप को रजिस्टर कराता है ओबीसी, उसका डेटा तैयार इसके थ्रू किया जाता है, उद्यम पोर्टल के थ्रू, कि कितने ओबीसी के ऐसे कैंडिडेट हैं जो एमएसएमई को चलाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है UGC allows two degree at a time in a physical mode. अब देखो आप क्या है, दो डिग्री एक साथ करना चाहो कोई भी कर सकते हो, दो ऑनलाइन डिग्री करना चाहो तो कर सकते हो, दो ऑफलाइन करना चाहो तो कर सकते हो, एक ऑफलाइन एक ऑनलाइन कर सकते हो। अगर एक ही कॉलेज से दो डिग्री एक टाइम में करना चाहो तो कर सकते हो। जैसे मान लो आप बीए भी करना चाहो, बीएससी करना चाहो या बीएससी करना चाहो, बीटेक करना चाहो, दो डिग्री एक साथ, कोई से भी डिग्री आप एक साथ कर सकते हो। ये यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है जो यूजीसी, इसने अलाउ कर दिया है स्टूडेंट्स को फुल टाइम कोर्स के लिए। दो full time course same level की डिग्री प्रोग्राम कर सकते हैं वो फिजिकल मोड में भी साइमल्टेनियसली। किसी भी सेम यूनिवर्सिटी से भी करना चाहें तो कर सकते हैं, डिफरेंट यूनिवर्सिटी से भी करना चाहें तो कर सकते हैं, सेम कॉलेज से भी कर सकते हैं, दूसरे कॉलेज से भी कर सकते हैं, एक दूसरे कॉलेज से कर रहे हैं, एक दूसरे कॉलेज से कर रहे हैं। ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की हाई की ये पार्ट है, 2020 की जो पॉलिसी चलाई गई थी उसमें ही ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी देने के लिए प्रोविज़न था। जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है ये स्टेचुटरी बॉडी है, सांविधिक संस्था। सांविधिक संस्था वो होती है जब पार्लियामेंट कानून बना के, लॉ पास करके पार्लियामेंट में से तब बनाता है किसी भी संस्था को, तो ये स्टेचुटरी बॉडी है। यूजीसी एक्ट पास किया था 1956 में, उसके द्वारा बनाई गई थी ये। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ये कोऑर्डिनेशन, डिटर्मिनेशन, मेंटेनेंस करती है हायर एजुकेशन के स्टैंडर्ड को, यानी कि जो कॉलेज वगैरह खोलने हैं, किसी को यूनिवर्सिटी खोलनी है, उसकी परमिशन कौन देता है? ये यूजीसी देता है, यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ये रिकॉग्नाइज करता है किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी को हमारे इंडिया में। नेक्स्ट टॉपिक है स्वनिधि से समृद्धि प्रोग्राम। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी यूनियन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है ये प्रोग्राम, 126 सिटीज़ में चलाया जाएगा, 14 स्टेट और यूटीज के 126 सिटीज़ में चलाया जाएगा ये। ये प्रोग्राम क्या है? देखो ये एडिशनल प्रोग्राम है स्वनिधि प्रोग्राम का ही। स्वनिधि एक योजना चलाई थी गवर्नमेंट ने कोविड नाइन्टीन के दौरान, कोविड नाइन्टीन के दौरान, उसी का ये एडिशनल प्रोग्राम है स्वनिधि से समृद्धि प्रोग्राम। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है? Ministry of housing and urban affair. और देखो जो स्वनिधि चलाई थी स्कीम, ये भी ministry of housing and urban affair के अंदर आती है। इसे देखो ministry of housing and urban affair के साथ साथ क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया भी इसको इंप्लीमेंट करेगी इसके साथ, क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया।
फ़र्स्ट फ़ेज़ में इस प्रोग्राम में 125 सिटी को कवर किया जाएगा, लगभग 35 लाख स्ट्रीट वेंडर को कवर किया जाएगा और उनकी फैमिली को। स्ट्रीट वेंडर का मतलब होता है भाई साहब, जो देखो शहर में या गाँव में गलियों में घूम घूम के आवाज़ लगा के बेचते हैं ना सामान, कुछ भी फल सब्जियाँ कुछ भी बेचते हैं, उनको बोलते हैं स्ट्रीट वेंडर। तो उनके लिए स्कीम चलाई थी स्वनिधि, कोविड नाइन्टीन जब आया था तो उसके दौरान 2020 में, अभी भी चल रहा है वैसे तो 2020 में चलाई थी। तो उसके बाद अब ये चलाई है स्वनिधि से समृद्धि प्रोग्राम। इसका एम क्या है, लक्ष्य सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट देना स्ट्रीट वेंडर को, उनकी सोशियो इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट करना उनका, यानी कि डेवलपमेंट करना, विकास करना है। इस प्रोग्राम के अंदर क्या दिया जाता है, देखो जो प्रधानमंत्री स्वनिधि के बेनिफिशियरी हैं, जो स्वनिधि स्कीम चलाई थी उसके जो बेनिफिशियरी हैं जिनको लाभ मिलता है स्वनिधि के अंदर, उनको रिकॉग्नाइज किया जाएगा इस प्रोग्राम के अंदर। और इसमें आठ ऐसे गवर्नमेंट के इनिशिएटिव हैं जो वेलफेयर स्कीम है, जो लोगों की भलाई के लिए, कल्याण के लिए चलाई जा रही हैं। तो वो स्कीम, आठ स्कीम ये स्ट्रीट वेंडर के लिए भी चलाई जाएँगी। स्ट्रीट वेंडर जो ऐसे आदमी जो घूम फिर के फल सब्जियाँ वगैरह बेचते हैं। आठ स्कीम कौन कौन सी है जिनका फ़ायदा मिलेगा इनको स्ट्रीट वेंडर को? एक तो है ये प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, दूसरी है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जन धन योजना, building and other construction workers regulation of employment condition of service act, ये जो एक्ट है इसका फ़ायदा भी दिया जाएगा स्ट्रीट वेंडर को। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। नेक्स्ट है नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट है 2013 का, उसके थ्रू दिया जाएगा फ़ायदा one nation one ration card के जरिए। नेक्स्ट है जननी सुरक्षा योजना और आठवीं है प्रधानमंत्री मातृ वंदन योजना, इन स्कीम का लाभ दिया जाएगा। तो ये पीएम स्वनिधि योजना क्या है? ये 24 मार्च 2020 से पहले या उससे उस 24 मार्च 2020 को या उससे पहले कोई लोग स्ट्रीट वेंडर का काम करते हैं तो उन्हें दस हज़ार का लोन दिया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट इस पीएम स्वनिधि स्कीम के अंदर। यानी कि जो स्ट्रीट वेंडर हैं जो घूम फिर के बेचते हैं फल सब्जियाँ वगैरह, दस हज़ार का लोन दिया जाएगा। फ़ायदा क्या होगा इसका लोन का? देखो ना तो इस पर इंटरेस्ट लिया जाएगा और इसका फ़ायदा एक ये भी होगा जब वो टाइम पे भर देंगे तो उन्हें कुछ पैसे वापस दे दिए जाते हैं सेवन परसेंट के अराउंड। इसको देखो इसका पार्टनर कौन है इम्प्लीमेंट करने के लिए? Ministry of housing and urban affair के साथ साथ सिडबी इसका पार्टनर है। Small industries development bank of India है, ये मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग के अंदर साथ मिलके ये इसको इम्प्लीमेंट करता है। इसको जो भी क्रेडिट गारंटी है इसमें मैनेज करेगा ये, जो भी क्रेडिट गारंटी फंड ट्रस्ट आता है ना माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेज के लिए, उसके थ्रू इसको मैनेज किया जाएगा स्वनिधि प्रोग्राम के अंदर।
इसमें लोन देखो दस हज़ार तक का दिया जाता है, दस हज़ार तक का मैक्सिमम लोन ले सकते हैं स्ट्रीट वेंडर हैं जो, स्ट्रीट वेंडर। लेकिन अगर वो मंथली इंस्टॉल के साथ साथ एक साल के अंदर अंदर पे कर देते हैं और एक साल के अंदर अंदर ही वापस करना होता है, ये मंथली इंस्टॉलमेंट महीने में किस्त बंधवा सकते हैं वो, मान लो हज़ार रुपये की या बारह सौ रुपये की या सात सौ रुपये की, ऐसे वो किस्त बंधवाना चाहें आठ सौ नौ सौ रुपये की, जो भी वो किस्त अपना बंधवा के और वापस कर सकते हैं। अगर उन्होंने मान लो वापस कर दिया एक साल के अंदर तो उन्हें सेवन परसेंट का पर एनम से सब्सिडी भी दी जाती है। यानी कि दस हज़ार रुपये उन्होंने लिए और दस हज़ार रुपये साल में लौटा दिए तो सेवन परसेंट हो जाएगा लगभग सात सौ रुपये। सात सौ रुपये उन्हें वापस दे दिए जाएँगे, यानी कि उन्हें सात सौ रुपये का फ़ायदा भी होगा, उन पर देखो ब्याज भी नहीं लिया जा रहा और दस हज़ार रुपये उनके काम आएँगे अपना बिजनेस चलाने के लिए, समझ रहे हो, इतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। और ये सिक्स मंथ के बेसिस पे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के द्वारा भेज दिए जाते हैं, सात परसेंट पर एनम का जो सब्सिडी गवर्नमेंट देती है, यानी कि डायरेक्ट उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं। और अगर मान लो वो जल्दी भी पेमेंट करना चाहे, मान लो उन्होंने अभी लिया, अप्रैल के महीने में दस हज़ार रुपये लिए, अप्रैल 2022 में दस हज़ार रुपये लिए लोन बैंक से, और उन्होंने मान लो एक महीने में दस हज़ार रुपये कमा लिए और एक महीने के बाद या दो महीने के बाद वो वापस कर देते हैं बैंक में, तो ऐसा नहीं है उन पर पेनल्टी लगेगी। और जब एक महीने के अंदर या दो महीने के अंदर वापस कर भी देते थे तो फिर भी गवर्नमेंट सात सौ रुपये उनके डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र कर देगी, बैंक में दे देगी। तो सोचो कितना फ़ायदा, मान लो एक स्ट्रीट वेंडर दस हज़ार रुपये का लोन ले, अब ले एक महीने बाद लौटा दे या दस दिन बाद लौटा दे तो सात सौ रुपये मिल जाएँगे, फिर दोबारा लोन ले ले फिर लौटा दे, तो ऐसे ही कमा सकता है ये तो। पर इसकी कोई लिमिट होगी, लेकिन इसमें लिमिट दी हो नहीं हुई है। एलिजिबिलिटी क्या है इसकी, कौन कौन को दिया जा सकता है? कोई भी स्ट्रीट वेंडर है, स्ट्रीट वेंडर कोई भी है, हॉकर्स होते हैं, ठेले वाले, रेहड़ी वाला, अलग अलग नाम से अलग अलग जगह पे पुकारते हैं इनको, जो गुड्स और सर्विसेज सप्लाई करते हैं, सब इनमें एप्लीकेबल हैं, चाहे वो पेरी अर्बन एरियाज़ में या रूरल एरियाज़ में, ग्रामीण क्षेत्र में, सब इसमें कवर हैं, सबको लोन दिया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2022। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है? ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल, ये इसको जारी करती है। ये क्या है, इसमें क्या असेसमेंट किया जाता है और कब एस्टेब्लिश की थी? इसको बनाया गया था इस रिपोर्ट को 2005 में, 2005 से ये रिपोर्ट दी जा रही है। और इसको देखो जो ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल है ना, ये भी 2005 में बनी थी, इसने रिपोर्ट ये निकालना शुरू किया था। ये इंटरनेशनल ट्रेड एसोसिएशन है जो विंड पावर इंडस्ट्री के लिए असेसमेंट करती है, यानी कि बिजली जो वायु से जो बिजली बनती है, हवा से जो बिजली बनती है वो कितनी बनती है उसका मूल्यांकन करती है, असेसमेंट करती है पूरे वर्ल्ड में ग्लोबली। हाईलाइट क्या है इस रिपोर्ट की, विंड पावर रिपोर्ट की?
इसकी हाईलाइट ये है कि देखो 2021 में जो इंस्टॉलमेंट है ना 94 गीगावाट की है विंड एनर्जी इंस्टॉलेशन, यानी कि जो हवा से बिजली बनती है। लेकिन देखो इस डिकेड में, इस डिकेड के अंदर अंदर अगर ग्रीन हाउस गैस इमिशन का जो टारगेट है ना अचीव करना, जो पेरिस डील हुई थी ना 2015 में, बहुत बार पढ़ना पढ़ाया हमने पेरिस एग्रीमेंट 2015 में कॉप 21 की मीटिंग हुई थी यूएनएफसीसी की, तो भूल तो नहीं गए हो ना आप। जो उसके जो टारगेट थे ना वो जो अगर अचीव करने हैं तो 2030 तक आते आते हैं, यानी कि इस डिकेड तक ये जो लिमिट है 94 गीगावाट से बढ़ानी पड़ेगी। अगर 1.5 डिग्री सेल्सियस का जो टारगेट है ना कि इतना टेम्परेचर नहीं बढ़ने देना, इससे ज़्यादा, इससे बिलो रखना है, ये पेरिस एग्रीमेंट का ही टारगेट है, ये अचीव करना है तो विंड पावर और प्रोड्यूस करनी पड़ेगी। अगर नेट जीरो इमिशन का टारगेट भी अचीव करना 2050 तक तो ये भी डिफ़िकल्ट हो जाएगा अगर विंड पावर ज़्यादा नहीं बढ़ाई। विंड पावर ज़्यादा बढ़ाने का मतलब क्या है? देखो भाई साहब, अगर कोयले से बिजली बने, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा फॉसिल फ्यूल से बनती है, जैसे हमारे इंडिया में कोयला से बनती है, कोल से, कोल से बनती है, कोयला से, और कोयले से जो बिजली बनती है थर्मल पावर प्लांट में, उससे कार्बन इमिशन बहुत ज़्यादा होता है, जो इन्वायरमेंट में ग्रीन हाउस गैस का जो लेवल है वो इंक्रीज कर देता है, जिसकी वजह से ग्रीन हाउस गैस के इमिशन की वजह से एटमॉस्फेयर में टेम्परेचर बढ़ जाता है, और टेम्परेचर का बढ़ना ही एटमॉस्फेयर में उसको क्या बोलते हैं, उसी को ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं, और ग्लोबल वार्मिंग होगी तो क्लाइमेट चेंज होगा, जिसकी वजह से बहुत सारे नुकसान होते हैं, आपको पता है। तो अगर ये सारे टारगेट अचीव करने हैं तो हमें क्लीन एनर्जी की तरफ बढ़ना पड़ेगा, जिसमें एक विंड एनर्जी भी क्लीन एनर्जी है, क्योंकि विंड एनर्जी से हवा से जो बिजली बनती है उससे प्रदूषण नहीं होता है। तो ये जो 2022 तक जो इंस्टॉलमेशन इंस्टॉल इंस्टॉलेशन थी, यानी कि जितनी बिजली बन रही थी, वो देखो 2019-20 में जितनी बिजली बन रही थी ना विंड से, हवा से, वो घट गई है, डिक्लाइन हो गई है, ऐसा आशंका जताई है कि घट जाएगी 2022 तक भी। न्यू ऑफशोर इंस्टॉलेशन, ऑफशोर का मतलब क्या है? देखो जैसे मान लो अगर ये इंडिया है, इंडिया के कोस्ट लाइन पे समुद्र के किनारे अगर विंड पावर बनाई जा रही है तो ये होगी ऑन शोर, और अगर कोस्टल एरिया से अंदर बनाई जा रही है, कहीं पे यहाँ पे प्लांट लगा दिए बिजली से बन, मतलब विंड से बिजली बनाने वाले प्लांट लगा दिए, तो यहाँ पे हो गए ऑफ शोर, अंदर, यानी कि कोस्टल एरिया से दूर। तो ये देखो क्यों हो रहे हैं, क्योंकि देखो प्राइमरीली मुख्यतः क्या है, चाइना ने जो इंस्टॉलेशन लगाते लगाई थी विंड पावर जनरेशन की, वो रिडक्शन कर दी है, रिड्यूस कर दिए, घटा दिए। विंड मतलब हवा, हवा से बनने वाली बिजली कम कर दी है चाइना ने जो इंस्टॉलेशन लगा रखे थे। जो मार्केट ग्रोथ है वो भी देखो बढ़ने वाली है 2023 से, तो 2026 तक देखो 30 गीगावाट तक ये इंक्रीज हो जाएगी। जो ऑफशोर विंड एनर्जी जनरेशन है ये देखो अगर लगा दी जाती है तो इससे रिटर्न भी बहुत ज़्यादा मिलता है और ग्रीन हाउस गैस, गैस का भी इमिशन रिड्यूस हो जाता है, घट जाता है, क्योंकि इससे देखो ग्रीन हाउस गैस का इमिशन तो होता नहीं है, तो ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो ही जाएगा, क्योंकि कोल से जो बिजली नहीं बनेगी विंड से बनेगी तो ऑटोमेटिकली ग्रीन हाउस गैस का इमिशन घट जाएगा। और देखो इस इन्वेस्टमेंट से बाद में रिटर्न भी बहुत ज़्यादा मिलते हैं, रेवेन्यू तो जनरेट होगा ही।
नेक्स्ट है चैलेंजेस क्या है इसके सामने, चुनौतियाँ क्या हैं। एक तो है देखो इनकंसिस्टेंट पॉलिसी इन्वायरमेंट, पॉलिसी अच्छी नहीं है क्योंकि पॉलिटिकल गेन के लिए जो भी लीडर हैं शॉर्ट टर्म के लिए सोचते हैं, लॉन्ग टर्म अप्रोच नहीं है उनकी। नेक्स्ट है बैडली डिजाइंड मार्केट है, इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसमिशन लाइन है उनमें भी कमी है, बॉटल नेक है, कमियां हैं, बॉटल नेक मतलब कमियां, इंफ्रास्ट्रक्चर सही नहीं है। इंडस्ट्रीज़ हैं या ट्रेड पॉलिसीज हैं वो भी इनएडुकेट हैं, मतलब कम है, अपर्याप्त हैं, लैक ऑफ एडुकेट इंडस्ट्री और ट्रेड पॉलिसीज, एडुकेट मतलब पर्याप्त, लैक मतलब अभाव, जो इंडस्ट्री और ट्रेड पॉलिसी है उनका पर्याप्त पॉलिसी का अभाव है, लैक है। रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी कम है। नेक्स्ट है स्कोप इन इंडिया, इंडिया में क्या इसका कंट्रीब्यूशन है विंड एनर्जी का। देखो 1.4 गीगावाट से ज़्यादा विंड एनर्जी 2021 में इंस्टॉल की है। ये देखो पिछले साल से ज़्यादा है, पिछले साल में लास्ट ईयर में 2020 में 1.1 गीगावाट इंस्टॉल की थी हमारे इंडिया में, मतलब पैदा की थी इतनी बिजली, और उस 2021 में 1.4 gigawatt. Union ministry of new and renewable energy जो ये मिनिस्ट्री है इसका टारगेट ये है, ये टारगेट आपको याद होना, याद होना चाहिए। और इंडिया का जो ये प्रोड्यूस प्रोडक्शन किया है 2021 में और 2020 में कितना था ये भी आपको याद होना चाहिए, क्योंकि ये मेंस में लिखने के काम आते हैं। मेंस में 2022 तक देखो कैपेसिटी है कि ऑफशोर कैपेसिटी 5 गीगावाट की इंस्टॉल कर देगा इंडिया विंड एनर्जी की, और 30 गीगावाट कर देगा 2030 तक आते आते। ये इंडिया का टारगेट है, अभी अचीव नहीं किया गया, लेकिन ये इंडिया जनरेट कर सकता है। देखो जितना इंडिया का पोटेंशियल है ना, कितना है, कितना जनरेट कर सकता है, लगभग छिहत्तर सौ किलोमीटर की कोस्ट लाइन है इंडिया की, कोस्ट लाइन जो समुद्र से तट लगता है, तो वहाँ पे देखो समुद्र से हवाएं बहुत ज़्यादा तेज आती हैं, तो हवाएं आएंगी यहाँ पे टरबाइन लगाएंगे, वो चक्कर घूमेगा हवा से तो बिजली बनेगी। तो ज़्यादा चांसेस होते हैं कोस्टल एरियाज पे बिजली बनाने के, क्योंकि समुद्र के किनारे हवा बहुत तेज़ चल रही होती है। तो ये सेवेंटी सिक्स हंड्रेड किलोमीटर की लगभग कोस्ट लाइन है, seventy five one five point one six ऐसे कुछ करके है टोटल, तो, तो लगभग सेवेंटी सिक्स हंड्रेड की कोस्ट लाइन है, उसमें one twenty seven gigawatt offshore wind energy generate कर सकता है इंडिया, यानी कि अगर ऑफशोर भी कोस्टल एरिया से दूर भी करे तो। नीड ऑफ the our क्या है, ज़रूरत ये है कि गवर्नमेंट क्या है प्लानिंग बनाए, जो भी बैरियर हैं या ग्रिड कनेक्शन में चैलेंजेस हैं, ग्रिड कनेक्शन मतलब पोल के खंभे जो होते हैं उनको कनेक्ट करने में जो परेशानियां हैं, चुनौतियां हैं या और कोई बाधा है, उनको टैकल करे गवर्नमेंट, उनको निपटाए। और सस्टेन इंक्रीज ग्रोथ अगर करनी है, विंड बेस्ड जनरेशन कैपेसिटी बढ़ानी है, तो पॉलिसी मेकर को अपील की जाए कि वो परमिशन दे लैंड अलोकेशन की, ग्रिड कनेक्शन प्रोजेक्ट की। नेक्स्ट है वर्क फोर्स प्लानिंग की जाए लार्ज स्केल पे, ताकि रिन्यूएबल एनर्जी का जो टारगेट है 2030 तक अचीव किया जा सकते जा सके, यानी कि इन्वेस्टमेंट को प्रायोरिटी दी जाए विंड एनर्जी के लिए। एनुअल ट्रांजिशन रिलेटेड इन्वेस्टमेंट भी की जाए, कम से कम देखो 2.7 टाइम्स, लगभग 2.7 गुना ज़्यादा 2019 के लेवल से ज़्यादा प्रोड्यूस करनी पड़ेगी। और 2030 तक आते आते देखो वैसे भी Dollar five point six nine trillion की अगर ये डेवलप करना है एनर्जी इकोनॉमी तो ये टारगेट अचीव करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट ये देखो, ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक प्राइवेट कॉपरेशन करने की ज़रूरत है सप्लाई चेन को मेंटेन करने के लिए। पब्लिक प्राइवेट का मतलब गवर्नमेंट और प्राइवेट कंपनी दोनों साथ मिलके इसमें योगदान दें। इंटरनेशनल रेगुलेटरी फ्रेमवर्क भी देखो स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा। इंटरनेशनल लेवल पे विंड एनर्जी के लिए रूल्स रेगुलेशन स्ट्रॉन्ग हो ताकि हर एक देश में इंप्लीमेंट किया जाए। जिस देश में पोटेंशियल है वो उसको यूटिलाइज करे, यूज करे। जैसे मान लो अगर हमने अप, अपने इंडिया की बात करें, हम सबसे ज़्यादा पोटेंशियल है विंड एनर्जी का गुजरात में, क्योंकि देखो गुजरात की कोस्ट लाइन भी सबसे लंबी है और गुजरात में पोटेंशियल भी ज़्यादा। पोटेंशियल मतलब अभी देखो विंड एनर्जी ज़्यादा प्रोड्यूस की नहीं जाती गुजरात में सबसे ज़्यादा हमारे इंडिया में, लेकिन पोटेंशियल है, अगर करना चाहें तो ज़्यादा विंड एनर्जी प्रोड्यूस की जा सकती है गुजरात में। उसके बाद राजस्थान में है पोटेंशियल, फिर महाराष्ट्र में, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। और करंटली अभी फ़िलहाल इंडिया में सबसे ज़्यादा कौन से राज्य में प्रोड्यूस की जाती है, बनाई जाती है बिजली विंड एनर्जी, किस से बनाई, किस उसमें बनाई जाती है स्टेट में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस की जाती है तमिलनाडु में, टॉप पे तमिलनाडु। फिर उसके बाद की जाती है आपकी गुजरात में, फिर महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, राजस्थान में। और इंडिया करंटली फोर्थ नंबर पे आता है पूरे वर्ल्ड में, चौथे स्थान पे आता है विंड एनर्जी प्रोड्यूस करने में। लगभग इंडिया की टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी है वो three nine point two five gigawatt है। और देखो ये पॉइंट वन परसेंट के लगभग है, लगभग, ये याद रखना है, ज़्यादा नहीं है, क्योंकि देखो जो न्यूक्लियर एनर्जी बनती है ना वो भी इससे ज़्यादा है, लगभग वो भी इससे ज़्यादा है। तो ये यही टॉपिक थे आज के।